मध्य प्रदेश में जब Shivraj singh chouhan सीएम थे तो अपने अमेरिका दौरे के दौरान उन्होंने कहा था कि एमपी की सड़कें अमेरिका की सड़कों से बेहतर हैं। हालांकि इसके बाद विधानसभा चुनाव में bjp को झटका लगा और congress के kamalnath की सरकार राज्य में आई। जिस सड़क की तारीफ Shivraj singh chouhan ने अमेरिका में की थी, वो सड़कें अब जर्जर हो गई हैं। सड़कों पर चलना दूभर हो गया है। खराब सड़कों की वजह से आए दिन हादसे हो रहे हैं और सड़कों की दुर्दशा को लेकर सियासत भी शुरू हो गई है। राज्य congress के ऑफिशियल Twitter अकाउंट पर आजकल राज्य की खराब सड़कों के लिए पिछली सरकार को कोसा जा रहा है। Shivraj singh chouhan से सवाल पूछे जा रहे हैं और खराब सड़कों के लिए shivraj सरकार को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। राज्य सरकार के मंत्री भी कह रहे हैं कि मौजूदा सरकार की प्राथमिकता सड़कों को बेहतर करना है, लेकिन टूटी सड़कों के लिए तत्कालीन shivraj सरकार को दोषी ठहरा रहे हैं।
सड़कों की हालत खराब क्यों है, इस पर भी जाना पड़ेगा। पंद्रह साल के अंदर जो क्वालिटी सड़कें बनना थी, जो आ, रोड congress है उसके जो मापदंड है उससे बनना था, वो बनी नहीं। लंबा भ्रष्टाचार हुआ है। एक ही तेज बारिश में पूरी सड़कें धुल गई। ये इसके लिए पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan जी की सरकार जिम्मेदार है, लेकिन मुख्यमंत्री kamalnath जी ने इसका संज्ञान ले लिया है। अभी उन्होंने उसके लिए एक राशि भी स्वीकृत कर दी है। सज्जन सिंह वर्मा जी जो पी डब्ल्यू मिनिस्टर हैं और जो हमारे जयवर्धन सिंह जी हैं नगरीय कल्याण के मंत्री, इन लोगों ने सब मीटिंग कर ली है अधिकारियों से। बहुत जल्दी पैच वर्क तो शुरू हो गया है जो दिख रहा है, और बहुत जल्दी ही सभी सड़कें क्वालिटी की और जो रोड congress है उसके मापदंड के मुताबिक बनेगी।
वहीं bjp भी सोशल मीडिया पर congress के आरोपों का जवाब दे रही है। bjp नेता खराब हुई सड़कों के वीडियो पोस्ट कर रहे हैं और दिग्विजय सिंह के शासन की याद जनता को दिला रहे हैं। राज्य के पूर्व सीएम Shivraj singh chouhan की माने तो मौजूदा सरकार अपनी नाकामी का ठीकरा उनके सिर पर फोड़ रही है, जो ठीक नहीं है।
कि अति वर्षा के कारण रोड खराब हुई तो उसको ठीक करें, बहाने ना बनाएं। उनके पास कुछ नहीं है कहने को, और इसलिए जब असफल होते हैं तो वो केवल दूसरों पे आरोप, हम पे आरोप लगा देते हैं। अपनी ड्यूटी पूरी करें, रोडें ठीक करें।
फिलहाल मध्य प्रदेश की खराब सड़क व्यवस्था को लेकर सियासत जारी है, लेकिन जनता इंतजार कर रही है कि खराब हुई सड़कों की हालत कब सुधरेगी। ब्यूरो रिपोर्ट, mp tak.